हेलो my dear student, कैसे आप लोग? बढ़िया, एकदम बढ़िया ही रहना चाहिए। देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, आर्ट्स का हो या कॉमर्स का हो या साइंस का हो, कोई भी स्टूडेंट हो, आप लोगों को चार अंक का जो है संक्षेपण पूछता है, ठीक है। तो उसका मैं ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं कि आप लोगों को डायरेक्ट एकदम चार नंबर एग्जाम हॉल में बहुत ही कम समय बना लेंगे, मात्र एक से दो मिनट या तीन मिनट लगेगा आप लोग को, चार अंक एकदम हाथ में रहेगा। तो कैसे रहेगा तो मैं बताता हूं, पहले इसका ट्रिक ट्रिक समझिए। पहले संक्षेपण चार अंक का पूछता है। संक्षेपण का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? कुछ छिपाना या अर्थात छोटा करना। दिए गए भाग को निम्न प्रकार से छोटा किया जा सकता है, ठीक है ना। कैसे? तो दिए गए गद्यांश भाग को पढ़ने के बाद आप अपने मन में एक शीर्षक को खोज को खोजना है। जैसे कि कोई भी चीज आपको गद्यांश दे दिया, उसको अपना मन में पढ़ करके उसको शीर्षक को मेन मेन पॉइंट को खोज लेना है। उस शीर्षक के अनुरूप जो लाइन यानी वाक्य से आ, मतलब विशेष लगे उससे रेखांकित कर लेना है। जो मेन मेन लगे उसको रेखांकित मतलब बीच में जिस तरह से हम ये लगा दिए, ठीक है ना। पूरे गद्यांश शब्द को एक एक करके गिन लेना है। फिर क्या कराए, हाइफन यानी कि ये वाला चिन्ह से सटे शब्दों को तथा के लिए जो है कारक चिन्ह को एक ही गिनना है, है ना। जो इससे रहे सो और तथा से जुड़ा हुआ रहे, के लिए रहे तो के लिए, तथा नहीं के लिए रहे तो आप लोग क्या एक ही शब्द जोड़ना है, याद रखना है, ये मेन पॉइंट है। फिर क्या कर रहा है मेरे पेशेंट, जो शब्द आप लोग गिनेंगे, जो भी शब्द गिनेंगे उन सभी शब्दों को एक बटे तीन यानी कि 120 में है तो तीन से भाग कर दीजिए, 40 अंकों में, चालीस अंक के मतलब कि शब्द में लिखना है आप लोगों को, ठीक है ना। चालीस शब्दों में आप लोगों को लिखना है। उसके बाद क्या करा है कि अंत में दाईं ओर, ठीक है ना, नीचे, ठीक है ना, कुल शब्दों की संख्या बटा में संक्षेपित शब्द, आप बस निकाल लीजिए। तो ली फिर क्या करना है, लिख देना चाहिए। उदाहरण के लिए आप लोग देखिए यहाँ पर दिया गया है मेरे प्यारे स्टूडेंट, जैसे यहाँ पर आप लोगों को दे दिया गया है संक्षेपण में। देखिए कहने का अर्थ हुआ मेरे प्यारे स्टूडेंट, यहाँ पर आप लोग को दिया गया है, यहाँ पर इतना बड़ा दिया गया, बड़ा है ना, हम्म। और जब इसका संक्षेपण किए तो तीन लाइन में हो गया, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन। ऐसे देखिए आप लोग एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, लगभग आठ यानी कि नौ, क्योंकि ये थोड़ा सा यहाँ पर अभी छोटा है तो लगभग आठ नौ लाइन का है वो, है ना, आठ लाइन का, ये तीन लाइन में, अढ़ाई लाइन में ये हो गया, अढ़ाई लाइन में हो गया है, ठीक है ना। अब इसमें कह रहा है, कैसे कह रहा है, तो लेखक का काम, ठीक है ना, लेखक का काम बहुत अंशों में मधुमक्खियों के काम से मिलता है। और मधुमक्खियां जो है मकरकंद संग्रह करने के लिए, के लिए लग गया तो एक ही शब्द जोड़ना है, कोसों चक्कर लगाती है और अच्छे अच्छे फूलों पर बैठकर उसका रस लेती है, तभी तो उनके मधु में मधु में संसार की श्रेष्ठ मधुरता रहती है। यदि आप अच्छा लेखक बनना चाहते चाहे तो आपको यही प्रवृत्ति ग्रहण करनी चाहिए। अच्छे अच्छे ग्रंथों का खूब, ठीक है ना, ग्रंथों का खूब अध्ययन कीजिए और उनकी बातों का मनन कीजिए, फिर भी आपकी, ठीक है ना, सभी रचनाओं में मधु का रस आने लगेगा। कोई अच्छी उक्ति, कोई, है ना, अच्छा विचार भले ही दूसरे से ग्रहण किया हो, पर उससे यथेष्ट मनन कर उससे अपनी रचना में स्थान देंगे तो वह आपका हो जाएगा। अब इसको संक्षेपण में देखिए, ये जो भी शब्द था वो आप लोगों को उसमें भाग कर दिया गया तीन से, तो लगभग 105 आया है भाग करने के बाद। अब क्या करें, अच्छा लेखक बनने के लिए मधुमक्खी का स्वभाव ग्रहण करना चाहिए। फिर क्या करें, श्रेष्ठ ग्रंथों का मनोयोग से अध्ययन कर उससे निहित विचारों पर मनन करना चाहिए, है ना। और क्या करें, इससे लेखक की रचना स्वतः ही मधुर से पूर्ण हो जाएगी। मेरे प्यारे स्टूडेंट, कहने का अर्थ ये है कि आप लोगों को संक्षेपण बहुत ही शानदार तरीका से, अब कहिए कि सर इसमें क्या क्या पूछता है, तो यहाँ पर सब्जेक्टिव का पूरा क्वेश्चन हमारे पास है, ठीक है ना। जितना भी सब्जेक्टिव का क्वेश्चन है, ज्यादा नहीं है इसमें। सब्जेक्टिव का मैं मात्र आप लोग को बताता हूँ इसमें क्वेश्चन कितना है। आप लोग को इसमें साठ क्वेश्चन जो है सब्जेक्टिव में तैयार किया गया, टोटल मिला करके टोटल क्वेश्चन साठ क्वेश्चन तैयार किया गया सब्जेक्टिव हिंदी के लिए, चाहे जो भी पूछे जैसा भी पूछे, ठीक है ना। और ऑब्जेक्टिव का आप लोगों को 400 क्वेश्चन तैयार किया गया, 400 में से आप लोग समझिए कि 50 क्वेश्चन बनाना आप लोग को 80 क्वेश्चन टक्कर दे देगा, ठीक है ना। और 60 क्वेश्चन में से आप लोग को लगभग 15 क्वेश्चन बनाना है पूरा में से, जिसमें से आप लोग को जो है 60 में से आप लोग को 18 या 20 क्वेश्चन टक्कर दे देगा, ठीक है ना, 15 क्वेश्चन बनाना है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, मैं आप लोग कहता हूँ एकदम 100% गारंटी के साथ, अगर आप लोग हिंदी में 90 प्लस नंबर लाना चाहते हैं या इंग्लिश में भी 90 प्लस लाना चाहते हैं या ऑल सब्जेक्ट में भी, ऑल सब्जेक्ट में यानी कि साढ़े चार सौ आप लोगों को लाने का उम्मीद है, तो अब आप लोगों के पास बहुत ही कम समय बचा हुआ है। आप लोग अभी से भी अच्छा से अच्छा कर सकते हैं और आप लोग वही क्वेश्चन पढ़े जो आप लोग को 100% एग्जाम हॉल में आए। ऐसा ना हो कि आप वही चीज को पढ़ते रह जाए जो आए ही नहीं और पूरा सिलेबस पढ़ते रह जाइए कुछ याद हो ही नहीं। तो अब सभी चीजों का निचोड़ पढ़ना है, क्योंकि अब समय आपके पास बहुत ही कम है और कम समय वाले स्टूडेंट क्या करते हैं मेरे पेशेंट, तो डायरेक्ट एकदम गर्दा मचाते हैं, ठीक है ना। वही चीज पढ़ेंगे जहां से क्वेश्चन डायरेक्ट फंसेगा, ठीक है। और ऑल सब्जेक्ट में हम लोग जो है 120 क्वेश्चन देते हैं, ठीक है ना, जिसमें से दो मार्क्स वाला जो होता है, दो मार्क्स वाला हम लोग बीस, क्या कहता है, सौ क्वेश्चन देते हैं, जिसमें से बीस क्वेश्चन आप लोग को पूछ लेता है और उसमें से दस क्वेश्चन बनाना पड़ता है और पूरा के पूरा क्वेश्चन उसी में से रहेगा। और बीस क्वेश्चन हम लोग देते हैं पांच नंबर वाला, ठीक है ना, उसमें से आप लोग को छह क्वेश्चन बनाना पड़ता है, चार से पांच क्वेश्चन टक्कर दे देता है, बनाना कितना है, तीन क्वेश्चन। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, अगर आप लोग ऑल सब्जेक्ट में बेहतर से बेहतर करना चाहते हैं तो आप लोग फटाफट से एकदम कांटेक्ट करें क्या कांटेक्ट करें तो आप लोग को मैं बता देता हूँ, केवल हिंदी का लेंगे तो आप लोग को निन्यानवे, हिंदी और इंग्लिश लेंगे तो एक सौ उनचास और ऑल सब्जेक्ट का लेंगे तो मात्र दो सौ उनचास। अभी आप लोगों को ऑफर चल रहा है, यदि आप लोग इस ऑफर को परचेस कर लेते हैं तो इसमें आप लोग को सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव, ठीक है ना, plus objective plus practice set आप लोगों को मिलेगा। और साथ में आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कराया जा रहा है, जिसमें मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है बिरासी उनतीस चौरासी तैंतीस बावन। आप लोग डायरेक्ट मेरे प्यारे स्टूडेंट पीडीएफ नोट्स आप लोगों को मोबाइल में लीजिए और आप लोग अपना प्रिंट निकलवा लीजिए और उसे इतना बेहतर तरीका से आप लोग तैयारी करें जो आप लोग को एग्जाम हॉल में पूरा के पूरा क्वेश्चन वही रहेगा, आप लोग केवल उसको रट लेना है, ठीक है। आप लोग फटाफट से बिरासी उनतीस चौरासी तैंतीस बावन पर आप लोग कांटेक्ट करें। यहीं से आप लोगों को जो है ये Google Pay, Phone Pay, व्हाट्सअप सभी चीजों का नंबर यही है, आप लोग फटाफट से कांटेक्ट कर ले, ठीक है। और मेरे प्यारे स्टूडेंट अगर आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट सभी चीजों का पीडीएफ नोट्स चाहिए तो वो भी वाला भी आप लोगों को मिल जाएगा, चिंता ना करें। कहाँ से मिलेगा तो मैं बता देता हूँ, ठीक है। और आप लोग हंड्रेड परसेंट एकदम ले लीजिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, आप लोग को मैं गारंटी देता हूँ एकदम। Study Syllabus आप लोगों को सर्च कर देना है गूगल या क्रोम पर। सर्च करने के बाद आप लोग को ऐसा इंटरफेस दिखेगा, देखिए यहाँ पर बोल भी दीजिएगा तो आ जाएगा। तो इस पर क्लिक कर दिए और क्लिक करने के बाद मेरे प्यारे स्टूडेंट आप लोग देखेंगे तो यहाँ से आप लोग को सभी चीज मिल जाएगा। आईएससी वाला, आर्ट्स वाला, क्वेश्चन बैंक वाला, न्यू अपडेट में सभी चीजों का अपडेट दिया गया है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट यहाँ पर आइए आप लोग फटाफट से, आप लोगों को यहाँ पर सभी चीजों का जानकारी दे दिया गया है, सभी चीजों का क्वेश्चन आंसर दे दिया गया, आप लोग पूरा तैयारी कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट ये वीडियो कैसा लगा आप लोग फटाफट से कमेंट करेंगे और अपने दोस्तों में शेयर करेंगे। तो चलिए इतना ही, best of luck my dear student, मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। इतना ही, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत। हम्म हम्म।